राजधानी जैपूर सहित प्रदेश भर में मौसम विभाग के औरेंज अलट के बाद में लगातार दूसरे दिन कडाके की सर्दी पड़ रही है शीत लहर इतनी तेज है कि दिन में भी 19 डिगरी तापमान रहा जबकि नियुंतन तापमान 5-6 डिगरी तक यहां पर दर्ज चुकिया गया दोपैर बाद में पारकों में लोग घूमने के लिए निकले जहां पर वो धूप लेते हुए नजर आए जैपूर के प्रमुख सेंटरल पार्क में भी लोगों को सुस्ताते देखा गया जैजाल या निउज इंडिया के प्रधान संबादाता नीरा शर्मा ने आप इस रिपोर्ट को देखी और मुझे दीजे जाज़त नमस्कार पूरा उत्री भारत शीत लहर की चपेट में हैं मौसम इभाग ने 31 तारिक तक औरेंज अलर्ट जरी किया है हिमाचल प्रदेश कुफरी शिमला के अंदर बरबारी हुई है साथ ही जम्मू कश्मीर और पंजाब हरियाना हिमाचल राजस्तान के अंदर शीत लहर का प्रकौफ है दिल्ली राजधानी और इसके साथ ही उत्रपदेश में भी मदपदेश में भी शीत लहर जो है वो चल रही है अगर राजस्तान की राजधानी जैपूर की बात करें त के अंदर हम देख सकते हैं लोग दोपयर के टाइम में गुरूंगरी दूप में पूरी नहीं गरम लिवास जो है वो पहन रखा है बास्क और से पूर इस्तेमाल है साथ ही मुंगफली जो सर्दी का मेवा जिसे कहा जाता है उसका भी आनन्द लिया जा रहा है सर्दी के बचा जो है इसका आनन्द ले दूप का अनन जो है वह पारकों के अंदर ले रहे हैं तो दोपयरी के अंदर भी जो वॉक करते हुए लोग नजर आ रहे हैं क्योंकि गुंगुनी दूप है और शीत लहर इतनी प्रचंड है कि सुबह के टाइम लोग नहीं जा पाते ऐसे में इरेश्चरमान न्यूस इंडिया जेपर